बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, सिर्फ आंसर ही नहीं बताऊंगा बल्कि डिटेल में समझाऊंगा ताकि इससे मिलते जुलते मज़ीद क्वेश्चंस भी आप सॉल्व कर सकें। Question one, which pointing device is popular with ATM machines? ATM machine में कौन सी डिवाइस लगती है, आप चले ये देख लें। कुछ डिवाइसेज हैं, ट्रैक बॉल, पॉइंटिंग स्टिक ये होती है, ये टच पैड ये भी नहीं होती, टच स्क्रीन ये लग रहा है, जॉयस्टिक और पेन। वैसे आप देखें कि कैसी होती है एटीएम मशीन, बिल्कुल इस जैसी टच स्क्रीन लगी होती है। तो हमारा आंसर है touch screen. Question two, which device reads the information of owner from credit card? Very interesting. ये आपको पता है बार कोड रीडर होता है। जब भी आप किसी शॉपिंग प्लाजे में चले जाएं तो वो हर चीज़ के ऊपर लगे हुए बार कोड को रीड कर लेता है। इसको कहते हैं ऑप्टिकल लेज़र बार कोड रीडर। तो ये हमारा कार्ड नहीं रीड करता। ये मैग्नेटिक स्ट्राइप रीडर, ये हमारा कार्ड रीड करता होता है। तो बेसिकली आंसर तो बी है, लेकिन हम बाकी भी देखते हैं। ऑप्टिकल स्कैनर, आपने कोई भी डॉक्यूमेंट या कोई भी पिक्चर स्कैन करके Computer में लानी है तो वो ऑप्टिकल स्कैनर करता होता है। ये देखें, ये ऑप्टिकल स्कैनर और ये क्या था, optical laser bar code reader. ठीक। पोर्टेबल स्कैनर जो कि हाथ में या जेब में लेकर आप जा सकते हैं। तो बेसिकली हमारा जो आंसर बनता है मैग्नेटिक कार्ड रीडर होता है। और वो कैसे, किस चीज़ को रीड कर रहा होता है? मैग्नेटिक कार्ड रीडर आपकी इस मैग्नेटिक स्ट्रिप को रीड करता है जो कि आपके कार्ड की बैक साइड पे होती है। So B is the answer. Question three, what is the full form of WAP? Wireless access place नहीं, वायरलेस एक्सेस प्रोटोकॉल यस ये हो सकता है, वायरलेस एक्सेस पॉइंट ये भी हो सकता है, वायरलेस एक्सेस एक्सेस पोर्शन ये नहीं हो सकता, ऐसा कोई लफ्ज़ नहीं है Computer में। तो बेसिकली ये बी और सी दोनों इन्होंने एक जैसे दे दिए, इनमें से कोई भी आंसर सही हो सकता है क्योंकि ये एब्रीविएशन तो इन दोनों की है, लेकिन देखते हैं ज़्यादा करीब तर कौन सा है। वह wireless application protocol makes it possible to access the internet via wireless devices such as mobile phone, PDAs etcetera. और वायरलेस एक्सेस पॉइंट क्या होता है, जो कि बेसिकली कुछ जगहों पे तो राउटर के अंदर ही बिल्ट इन होता है कि ये इसको कहा जाता है वायरलेस एक्सेस पॉइंट। तो बेसिकली दोनों ही आंसर ठीक हो सकते थे, लेकिन जो बुक ने या बोर्ड ने जो अपना सोल्यूशन दिया हुआ है उसमें वायरलेस एक्सेस प्रोटोकॉल को दिया है। ये यहाँ से इनकी गलती हुई है कि इन्होंने दोनों एक जैसे दे दिए हैं। Which one of the following orbits is at a distance of 22,000 miles from the surface of the earth? आपको जितनी भी इंटरनेट पर डायग्राम्स मिलेंगी वो किलोमीटर्स में मिलेंगी, अपनी बुक के अंदर भी ज़्यादातर ऐसी चीज़ें हैं। सबसे लोअर जो अर्थ ऑर्बिट होता है उसको होता है पाँच सौ से हज़ार किलोमीटर के फासले पे। फिर मीडियम अर्थ ऑर्बिट होता है पाँच हज़ार से पंद्रह हज़ार किलोमीटर पे। और जियोस्टैटिक अर्थ ऑर्बिट, इसको जियोस्टैटिक इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें जो सैटेलाइट होती है वो बिल्कुल जैसे जैसे ज़मीन घूम रही होती है बिल्कुल उसके साथ साथ ऐसा लगता है सामने ही घूम रही है। तो ये थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर के फासले पे होती है। आपको पता है कि एक किलोमीटर कितने माइल के बराबर होता है, one divided by one point six, ये यूँ कह लें कि वन माइल बराबर होता है वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर के। तो अगर थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर को माइल्स में चेंज करना है, कन्वर्ट करना है, तो डिवाइडेड बाय वन पॉइंट सिक्स कर देंगे, आंसर आ जाएगा twenty two thousand five hundred miles. और हमारा भी क्वेश्चन यही है ट्वेंटी टू थाउजेंड।
बड़ा ही करीब है, तो ये जियो ही बनता है, alpha A part. Question 5, which one of the following is example of one to many relationship? Class to teacher, एक क्लास होगा तो उसमें एक ही टीचर पढ़ा रहा होगा एक वक्त में। College campus to teacher, college campus में बहुत सारे टीचर्स होते हैं। कॉलेज टू प्रिंसिपल, कॉलेज में एक ही प्रिंसिपल होता है, यानी वन टू वन ही है। और कंट्री टू कैपिटल, एक कंट्री में एक कैपिटल होता है, तो वन टू मैनी की एग्जांपल यही है, college campus with teachers. So B is the answer. Question 6, which device use spindle to hold the discs? इसकी तस्वीरें ज़रा देखते हैं। कॉम्पैक्ट डिस्क कहते हैं सीडी को, इसमें तो कोई स्पिंडल नहीं होती। फ्लॉपी डिस्क के अंदर एक छोटी सी गोल चीज़ तो है, लेकिन ये स्पिंडल नहीं है, ठीक है। हार्ड डिस्क, इसके अंदर ये स्पिंडल होती है, और ये क्यों यूज़ होती है कि इसकी जो इस तरह की प्लेट्स होती हैं, जिस तरह सीडी टाइप की, 1 2 3 4 5 6 जितनी भी प्लेट्स होती हैं उन सबको ये बांध के रखती है, जोड़ के रखती है, ठीक है। और इस ये किस स्पीड से घूमती है वो डिफाइन करता है कि हार्ड डिस्क कितनी अच्छी है। और रैम जो है उसके अंदर तो बिल्कुल कोई स्पिंडल नाम की चीज़ नहीं होती, तो hard disk is the answer. Question 7, which device have instructions to load operating system from hard disk to RAM, जिसको बायोस भी बोला जाता है। BIOS basic input output system जो है। अभी ये आप देखेंगे रैम, रैम जो होती है आपकी मेन मेमोरी होती है, ठीक है। जब भी Computer ने ऑन हो जाता है, ऑन होने के बाद ये काम करती है, और इसके अंदर कोई भी हार्ड डिस्क से डेटा आ जाए तो पहले इधर स्टोर होता है, फिर जो है ना आगे जाता होता है, सीपीयू से काम करके स्क्रीन पर डिस्प्ले हो जाता है। या जब हम कोई इनपुट लेते हैं तो वो पहले रैम में आता है और फिर उसके बाद हार्ड डिस्क पे जाता है। तो ये तो नहीं होती, इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होता, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम बंद होने के बाद भी रहना चाहिए। रैम जब ऑफ, Computer ऑफ हो जाता है तो ये ज़ीरो हो जाती है, इसके ऊपर कोई डेटा नहीं रहता, यानी कि ये वॉलेटाइल है, ये डिलीट हो जाती है। कैशे क्या होती है? Cache is a smaller memory than RAM but much faster, smaller but faster. इसका काम ये होता है कि सीपीयू जो बार बार रैम को एक्सेस कर रहा है, जो फ्रीक्वेंटली रिक्वायर्ड डेटा होता है वो कैशे में स्टोर कर लेता है। आपने देखा होगा कभी कभार आप जो इंटरनेट पे गूगल को सर्च करते हैं तो आपने जो पहले चीज़ें सर्च की होती हैं वो ऑटोमेटिकली नज़र आ रही होती हैं, वो कैशे की वजह से नज़र आ रही होती हैं, ठीक है। तो ये भी नहीं हो सकता क्योंकि इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम थोड़ी आ सकता है, ये भी वॉलेटाइल होता है, ये भी डिलीट उस टाइम के लिए ऑफ हो जाती है जब Computer बंद होता है। फिर आ जाता है, आप देखें registers. Register is one of the smallest set of data holding places that are part of the processor. ये स्मॉलेस्ट है लेकिन फास्टेस्ट है, और ये अक्सर प्रोसेसर के अंदर ही होता है, ठीक है। और ये भी ज़ाहिर बात है वॉलेटाइल होता है, ये भी ऑफ हो जाता है, ऑफ होने के ऊपर इसके अंदर से डेटा वाइप आउट हो जाता है। फिर एक बच जाती है ROM, read only memory. This is the one, can not be changed. ये कंपनी से बना बनाया आता है, कैन नॉट बी रिमूव्ड, इसको हटाया नहीं जाता, फिक्स किया जाता है मैन्युफैक्चरर की तरफ से अंदर, ठीक है। और इंटीग्रेटेड सर्किट के अंदर होता है that are used to permanently store startup boot instruction. तो this is the answer. ROM जो होता है ना आपका ऑपरेटिंग सिस्टम को अंदर सेव रखता है। Question 8, which theoretical foundation of database determines that how data is stored, organized and manipulated? इसके लिए आपको इन तमाम की डेफिनेशन आना चाहिए। सबसे पहले आप देखें डेटाबेस मॉडल क्या है, is a type of data model that determines the logical structure of database. Basically यही आंसर है। देखें determines how data is stored, कि लॉजिकल स्ट्रक्चर क्या होगा डेटाबेस को बनाने का, वो डेटाबेस मॉडल हमें बताता है। तो आंसर तो यही है, लेकिन बाकी देख लेते हैं। डेटाबेस स्ट्रक्चर क्या होता है, ये डिफाइंस एन ऑब्जेक्ट करता है, एक ऑब्जेक्ट को डिफाइन करता है डेटाबेस में। डेटाबेस डिज़ाइन क्या होता है, डिज़ाइन जो होता है आपको डिज़ाइनर जो होता है वो कलेक्शन ऑफ स्टेप्स, स्टेप्स बना रहा होता है कि पहले क्या काम करूँगा फिर क्या है, तो ये database design collection of steps को कहते हैं। डेटाबेस आर्किटेक्चर क्या होता है, application of programming languages to design software के अप्लाई किस तरह करोगे आप लैंग्वेजेस को, ठीक है। लेकिन जो हमारा सवाल है that how data is stored, वो लॉजिकल स्ट्रक्चर ऑफ डेटाबेस क्या होगा, तो डेटाबेस मॉडल ही बताएगा। So A is the answer. Question 9, which component generates signal to execute an instruction? ALU देखें, ALU क्या चीज़ होती है, अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। इसमें अरिथमेटिक मॉड्यूल होता है और लॉजिक मॉड्यूल। अरिथमेटिक मॉड्यूल जो है अरिथमेटिक कैलकुलेशंस करता है और लॉजिक मॉड्यूल 1 0 की लॉजिकल कैलकुलेशन ट्रू फॉल्स वाली करता है, तो ये तो नहीं हो सकता। डिकोडर नाम बता रहा है कि वो जो कोडेड चीज़ आ रही होती है उसको डिकोड करता है, तो ये भी नहीं हो सकता। कैशे मैं आपको पहले बता चुका हूँ, it is a faster memory which sits between CPU and memory, तो ये भी नहीं होता। तो finally timing and logic control बन गया है, वही हमारा आंसर होगा। और वो क्या करता होता है, इट जनरेट्स अ पल्स, हर थोड़ी देर बाद की एक पल्स जनरेट करता है और उसके ऊपर वो एक इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करता है। Question 10, which one of the following is unidirectional bus? Unidirectional bus कौन सी होती है? सबसे पहले सारी की सारी बसेस देखने, तीन बसेस होती हैं, data bus, address bus, control bus, इन सबको कहा जाता है सिस्टम बस, ठीक है। अब ज़ाहिर बात है तीनों हैं तो ज़ाहिर ये तो नहीं हो सकती कोई तो इसमें यूनी डायरेक्शनल भी होंगी। कंट्रोल बस को देखें, ये बाई डायरेक्शनल है, बाई डायरेक्शनल है, बाई डायरेक्शनल है, तो कंट्रोल बस नहीं हो सकती, ठीक है। एड्रेस बस को देखें, ये एक तरफ से जा रहा है, वापस नहीं आ रहा, मेमोरी से वापस नहीं आ रहा, यहाँ से जा रहा है, यहाँ से जा रहा है, यहाँ से आ रहा है, या तो जा सकता है या आ सकता है, तो ये ही यूनी डायरेक्शनल बस होती है। डेटा बस को देखें, बाई डायरेक्शनल है, बाई डायरेक्शनल है, डेटा बस बाई डायरेक्शनल है, तो हमारा आंसर क्या बन जाता है, एड्रेस बस। फिर आ जाते हैं which one of the following is data transfer instruction. ये होती हैं असेंबली लैंग्वेज के अंदर, इनकी आप डेफिनेशंस देख लें। स्टोर क्या करता होता है, ये स्टोर करता है value from a register into a memory location. जिस तरह आप घर में एक स्टोर होता है, वो बेसिकली एक जगह से आप चीज़ उठा के दूसरी जगह रख रहे होते हैं स्टोर के अंदर। तो बेसिकली आंसर तो यही होगा, लेकिन हम मज़ीद भी देख लेते होते हैं, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर स्टोर के अंदर मेमोरी की लोकेशन चेंज हो रही होती है from register into a memory location. Loop क्या कर रहा होता है, आपने सी लैंग्वेज में भी पढ़ा कि repetitive execution of a block of instruction, तो ये नहीं हो सकता। शिफ्ट क्या करता है, shift the bits of a value in a register either to the left और टू द राइट, तो ये भी नहीं हो सकता। जे एम पी जंप क्या होता है, jump to a different location in the code, जिस तरह गो टू होता है, ठीक है, तो ये हमारा स्टोर ही इसका आंसर है। Question 12, for which purpose class C is used? Multicasting broadcasting तो नहीं हो सकता, क्योंकि यूनिकास्ट का मतलब होता है वन टू वन, मल्टीकास्ट का मतलब होता है वन टू मैनी। आप देखें ये सारों को तो नहीं जा रहा, कुछ को जा रहा है, ठीक है। और ब्रॉडकास्ट जिस तरह आप एफएम रेडियो वाले वो ब्रॉडकास्ट कर रहे होते हैं ना, वो सबको जा रहा होता है। ऐसा नहीं होता कि कुछ लोग कहें कि हम नहीं देख सकते या हम नहीं सुन सकते, ठीक है। तो जो टेलीविज़न की ब्रॉडकास्टिंग होती है या रेडियो की, वो सबको पहुंचती है। तो ये या तो स्मॉल साइज़ होगा या लार्ज साइज़। अब आप ये देखें कि ये एक टेबल मैंने दिखाया आपको ताकि आपको क्लास ए बी सी समझ आ जाए। होस्ट पर नेटवर्क कितने हैं इसमें, ये सी के अंदर देखें 254, थोड़े से होस्ट इसके अंदर आ रहे हैं, तो यानी कि एक छोटा सा नेटवर्क है। तो बेसिकली यही आंसर है। ए बी को देख लें, बी के अंदर 65,000 यूज़र्स हो सकते हैं और क्लास ए के अंदर 16 मिलियन यूज़र्स हो सकते हैं। सो हमारा आंसर क्लास सी के लिए क्या होगा, small size network. Question 13, which one of the following network devices is used to forward data packets across similar और डिफरेंट नेटवर्क्स? डिफरेंट क्वेश्चन है, ज़रा समझ लें। सर्वर तो क्या होता है, एक मेन सर्वर होता है जिसके अंदर ख़ास किस्म की वेब सर्विसेज मौजूद होती है, जैसे कि गूगल का सर्वर, सर्वर जो है अमेरिका में भी पड़ा हुआ है, कैनेडा, कनाडा में भी होगा और इंडिया में भी मौजूद है, ठीक है। वहाँ पे गूगल का डेटा एक्सेस किया जाता है। फिर मोडेम क्या होता है, इसका नाम होता है मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर। तो पुराने वक्तों में जिन लोगों ने डीएसएल से पहले वाले कनेक्शन देखे हुए हैं, टेलीफोन लाइन घर के अंदर आ रही होती थी जो कि एनालॉग सिग्नल लेके आ रही होती थी। फिर मोडेम क्या करता था, उसको डिजिटल में कन्वर्ट कर देता था और ईथरनेट केबल के ज़रिए Computer में लेकर जाता था और वो एक ही Computer को दे सकता था, ठीक है। या जितने भी लगाने होते थे फिर उनको उतनी केबलें लगानी होती थी, लेकिन बहुत स्लो होता था, नॉर्मली एक ही लगाते थे लोग। फिर उसके बाद आ गया जी राउटर। राउटर एक टाइम पे एक अलहदा घर के अंदर जो है ना मुख्तलिफ डिवाइसेस को आ, सारी की सारी वाईफाई के सिग्नल दे सकता होता है, ठीक है। इसी तरह एक राउटर से दो मुख्तलिफ नेटवर्क्स को भी दिया जा सकता है। तो यही आंसर होगा, network device is used, which network device is used to forward data packets across similar और डिफरेंट नेटवर्क। पहले देखें एक ही नेटवर्क के अंदर दे रहा था, अब दो डिफरेंट नेटवर्क्स के अंदर दे रहा है। तो फिर गेटवे क्या काम करता है, गेटवे कनेक्ट्स डिसिमिलर नेटवर्क्स, यानी इसके प्रोटोकॉल और होते हैं नेटवर्क के, इस नेटवर्क के और प्रोटोकॉल्स होते हैं। तो अगर इसमें भी एक राउटर लगा हुआ है, इसमें भी एक राउटर लगा हुआ है, तो गेटवे उन दो राउटर्स के बीच में कम्युनिकेट करा के देते हैं। तो हमारा आंसर जो है राउटर है, क्योंकि राउटर जो है दो सिस्टम्स के बीच में, दो नेटवर्क्स के बीच में भी कम्युनिकेट कर लेता है और एक नेटवर्क के अंदर भी।
तो B is the answer. Question 14, which data type is most suitable for storing address of employee? Employee का एड्रेस किस में आना चाहिए? Short text, long text, yes no, date time. अब आप सोचें आपके किसी दोस्त का घर है किसी जगह पे जिसका नाम है कुतुबुद्दीन ऐबक रोड, इतना बड़ा नाम, और वो हो भी किसी ऐसे शहर में जैसे जलालपुर जट्टां, ठीक है, तो ये बहुत लंबा है, तो देखने से ही पता लग रहा है लॉन्ग टेक्स्ट होगा, लेकिन ज़रा पढ़ लें। शॉर्ट टेक्स्ट जो है 255 कैरेक्टर्स तक स्टोर कर सकता है, यानी आपका अगर छोटा सा एड्रेस है तो इसमें आएगा। लॉन्ग टेक्स्ट 65,000 कैरेक्टर्स तक, ठीक है, तो लॉन्ग टेक्स्ट ही हमारा आंसर होगा। लेकिन येस नो को भी देख लें, येस नो बुलियन के अंदर आता होता है या ट्रू और फॉल्स, और डेट और टाइम तो कभी भी नहीं हो सकती, तो हमारा आंसर होगा long text. Question 15, which one of the following port is not replaced by USB port? Very interesting. शुरू शुरू में हम लोग ये सीरियल और पैरेलल पोर्ट के साथ, पी एस टू के साथ काम कर रहे होते थे, बड़ा टाइम वेस्टेज होता था। अभी आप लोग तो जिस दौर में पैदा हुए हैं, आप लोग बड़े आसानियों के अंदर पैदा हुए हैं। तो यूएसबी से बनता क्या है? यूनिवर्सल सीरियल बस, यानी जिस तरह यूनिवर्सल चार्जर होता है ना, सबको लग जाता है। अब यूनिवर्सल सीरियल बस, बस हर काम को कर देती है, कीबोर्ड को भी लगा देती है, माउस को भी अटैच कर देती है। तो पहले इसने किस किस को रिप्लेस किया है? सीरियल पोर्ट को, इसमें एक ही बाइट एक टाइम पे ट्रांसफ़र हो सकती थी। पैरेलल पोर्ट कई बाइट्स ट्रांसफ़र हो जाती थी। कीबोर्ड और माउस के लिए इस तरह का कनेक्टर यूज़ होता था जिसको पी एस टू यूज़ किया जाता था, और गेम पोर्ट इस तरह की होती थी। तो ये सारे रिप्लेस कर दिए हैं किसने? यूएसबी ने। तो किसको नहीं रिप्लेस किया? फायर वायर को। और आजकल फायर वायर आप किस किस चीज़ में देखते हैं यूज़ हो रही है? या तो कैमकॉर्डर्स में होती हैं, कैमरास के साथ यूज़ हो रहे होते हैं, जिसका एक साइड तो यूएसबी वाला ही होता है लेकिन दूसरा साइड फायर वायर होता है। और हार्ड डिस्क जो एक्सटर्नल हार्ड डिस्क होती है उसके अंदर एक साइड पे फायर वायर होता है, दूसरी साइड पे यूएसबी वाली होती है। तो ये फायर वायर हमारा आंसर है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी, अगर आई है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा।
मैं वीडियो के बीच में स्टूडेंट्स को डिस्टर्ब नहीं करता कि सब्सक्राइब करें या लाइक करें, क्योंकि इससे ना सिर्फ वो डिस्टर्ब होते हैं बल्कि अपना फोकस भी लूज़ कर जाते हैं। अलबत्ता वीडियो के आखिर में ज़रूर याद करा दूं कि अपनी राय का इजहार कमेंट में ज़रूर किया करें, ये आपके उस्ताद के लिए ऑक्सीजन की हैसियत रखते हैं। खुश रहें और राब्ते में रहें।